यूपी के urja mantri shrikant sharma ने तमाम मुद्दों पर अपनी राय रखी। उन्होंने इलाहाबाद में चल रहे प्रदर्शन पर कहा कि शांतिपूर्ण प्रदर्शन उनका हक है, हिंसा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। विपक्ष की पार्टियां छात्रों को मोहरा बना रही हैं। वहीं डीएचएफएल में हुई गिरफ्तारी पर शर्मा ने कहा कि अब तक 17 लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है। साथ ही गौरव चंदेल की हत्या दुखद है, आरोपी जल्द ही पकड़े जाएंगे। shrikant sharma से बात की हमारे संवाददाता अमित दुबे ने।
यूपी सरकार के urja mantri shrikant sharma हमारे साथ। सर, दिल्ली में शाहीन बाग में कई दिनों से प्रदर्शन, अब उसी तर्ज पे इलाहाबाद।
देखिए, नागरिकता संशोधन जो अधिनियम है उसके तहत नागरिकता दी जा रही है उन लोगों को जिनका धर्म के आधार पर उत्पीड़न हुआ, और पाकिस्तान जैसा इस्लामिक देश जहां वो अल्पसंख्यक हैं, इस पर राजनीति करना बेईमानी है, इसको धर्म के चश्मे से देखना बेईमानी है। और इसी तरह फिर आप जनसंख्या नियंत्रण को लेकर जो एक बात चल रही है उसको लेकर भी और जनगणना को लेकर भी, तो तमाम कहीं ना कहीं आप जो एक जनगणना को लेकर जो एक विवाद खड़ा करने की लोग कोशिश कर रहे हैं, ये भी उचित नहीं है। और जो लोग राजनीतिक अखाड़े में पूरी तरह से परास्त हो चुके हैं, वही नागरिकता संशोधन अधिनियम को लेकर और जनगणना को लेकर कहीं ना कहीं अवरोध खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं, ये गलत है।
यूपी में अब कुछ हाईलाइटेड जगह दिख रही हैं, चाहे इलाहाबाद की जैसे मैंने बात की, एएमयू की बात की, बाकी जगह प्रदर्शन नहीं दिख रहा। कमियां कहाँ पे है? क्या विपक्ष कर रहा है या सरकार में?
देखिए, उत्तर प्रदेश में कानून को हाथ में लेने का अधिकार किसी के पास नहीं है। आपको अगर प्रोटेस्ट करना है शांतिपूर्ण तरीके से आप प्रोटेस्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर बस जलाने की, सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाने की, पुलिस पर गोली चलाने की अनुमति हमारे प्रदेश में नहीं है। अगर कोई कानून को हाथ में लेगा तो सख्ती के साथ कानून अपना काम करेगा। लेकिन हम उन तमाम लोगों को निवेदन करना चाहते हैं जो राजनीतिक अखाड़े में पूरी तरह से पराजित हुए हैं, जनता ने उनको आईना दिखाने का काम किया है, वो फ्रस्ट्रेशन में छात्रों को गुमराह ना करें, मैं गरीब लोगों को गुमराह ना करें, राजनीति करें, भाजपा उसके लिए तैयार है।
श्रीकांत जी, जिस तरह से संघ प्रमुख का बयान आया है, एक बार फिर हम दो हमारे दो की आवाज तेज हो गई है।
बहुत लंबे समय से ये एक नारा हमारे देश में चल रहा है, हम दो हमारे दो। उससे परिवार भी खुशहाल होता है और देश भी खुशहाल होता है। तो इस पर गंभीरता से लोगों को सोचना चाहिए। जहाँ तक पूजनीय संघ प्रमुख की बात है तो बहुत ज़्यादातर लोग उनसे सहमत हैं, मैं स्वयं उनके बयान से सहमत हूँ।
कमिश्नरी सिस्टम भी यूपी में लागू हो गया है, लखनऊ या नोएडा की बात करें, लेकिन उसके बावजूद गौरव चंदेल के हत्यारे अब तक पुलिस के हाथ नहीं।
बहुत जल्दी पकड़े जाएंगे। बहुत दुखद घटना है, हमारी उनके परिवार के प्रति गहरी संवेदना है। अपराधी ज़्यादा दिन तक बचेंगे नहीं, बहुत जल्दी सलाखों के पीछे आएंगे।
सर, पीएफ घोटाले को लेके जिस तरह से आपके विभाग पे कई सवाल खड़े हुए, रिसेंटली दिल्ली से एक और गिरफ्तारी हुई है।
हाँ, तो गिरफ्तारी हो रही है और जो लोग जिन्होंने गुनाह किया है वो सलाखों के पीछे जाएंगे और भविष्य में इस तरह का कोई गुनाह ना कर सके, इस तरह की सजा उन लोगों को मिलेगी।
बात करने के लिए शुक्रिया। तो ये थे shrikant sharma जो साफ तौर पे कह रहे थे कि नागरिकता देने का कानून है सीएए और इसे लेके किसी को भी हिंसा की इजाजत नहीं है।
कैमरामैन केसर के साथ अमित दुबे, R9 TV, Delhi.